हेलो प्रेंट्स हम लोगों ने इससे पहले पर्मे 6.1 देखा था थेल्स पर्मे जिसे बोला जाता है या आधार भूत समानपातिकता पर्मे भी कहा जाता है बेसिक प्रपोर्शनेल्टी थेोरम यह क्या था कि कोई तिर्भूज अगर है किसी तिर्भूज की एक भूजा के सम रेखा की चीज़े अगली दो भुजाओं को जो कट करेगी उन दो भुजाओं को जो अनपात होगा जो बिवाजित करने का अनपात होगा वह सेम होगा बेसिकली क्या है कि एक ट्रेंगिल माल लेते हैं कि ABC से ट्रेंगिल है ABC कोई तिर्भुज है अब क्या करें किसी एक भुजा के समानतर माल ने AB के समानतर या BC के समानतर एक रेखा कीचा हमने ये इसको DE बोल देते हैं क्या पता है हमको कि BC समानतर DE यानि हमने क्या क्या किसी एक भुजा के समानतर रेखा कीचा जो दो बिंदों पे विभाजित करती है तो यह AD upon DB equal to AE upon EC तो क्या होता है AD upon DB equal to AE upon CE या AE upon EC बोले यानि यह triangle ABC जब आप draw करेंगे तो यह AD length कुछ आएगा और DB length को आप नाप लेजे फिर AE length को नाप लेजे और CE length को नाप लेजे फिर AD upon DB करेंगे यह आएगा AE upon CE के CE के equal आएगा तो आप कोई भी triangle बना बना के चेक कर सकते हैं कि कोई बेज़े तिरभूज आप बनाईए अपने हिसाब से और फिर क्या करेंगे उसी के parallel line ड्रा करेंगे अनिपार भी verwud कर रहा है कि नहीं कर रहा है तो आप नाप के देखिएगा मैं तो यही है तो इसको हम लोगों ने शिद्ध किया था तो अब इस परमेक के हम लोग क्या देखते हैं विलोम देखते हैं इस परमेक का किसी भी ठियोरम का विप्रीद क्या होता है कि ठियोरम में दो पार्ट होते हैं आपको कि ये दिया गया है या ऐसा है तो ऐसा होगा दो पार्ट होते हैं तो जब ठियोरम का विप्रीद करते हैं तो वही दोनों पार्ट उलट जाते हैं देखें किसे इसमें क्या है कि दिया है कि दिया है डी समांतर बीसी इंट्रेंगल यानि तिर्भूज एबीसी में हमको पता है कि जो यह डी है यह बीसी के पैलल समांतर है यह हमको पता है यह दिया रहेगा तो हम लोग क्या कहते हैं AD upon DB AD upon DB बराबर AE upon C यह होगा इसको हम लोगों ने सिद्ध भी किया है कि अगर हमको कहीं पर यह मिलता है किसी ट्रेंगल में गुजा के समांतर तो जो यह अनुपात होगा यह इकोल होगा इसका हम लोग यूज कर सकते हैं तो इसका बिपरीत का क्या मतलब होगा बिपरीत का मतलब यह होगा कि आपको बिपरीत क्या होगा रिवर्स हो जाएगा आपको यह पता है तो आप यह जान लेंगे तो इसका बिपरीत क्या होगा आपको यह पता है यानि यह पता है और आप यह कह देंगे यानि क्या पता है आपको यह पता है आपको यह पता रहेगा तो डी समांतर बी सी यह ओगा आप इसका यूज कर सकते हैं तो बिपरीत का मतलब यह होता है थियोर्म का कि थियोर्म के दो पार्ट होते हैं कि आपको कुछ दिया रहेगा और कुछ कान्कुलूजन पर आप पहुँचेंगे जिसको हम लोग सिद्ग कर चुके हैं उसका तो हम लोग क्या कहेंगे कि ad upon db equal to ae upon c यह होगा ही होगा तो इसका विप्रीद क्या होगा अगर किसी ट्रेंगिल abc में ad upon db equal to ae upon c है तो क्या होगा d समानतर bc होगा तो परमे 6.2 हम लोग लिख लेते हैं और फिर इसको प्रूब भी कर लेंगे हम लोग कि परमे 6.2 कि एक रेखा किसे तिर्भुज की दो गुजाओं को एक रेखा एक रेखा किसी तिर्भुज एक रेखा किसे तिर्भुज की दो गुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करें तो वो तेसरी भुजा के समानतर होती है ऊnt है वही है उसका पिप्रीद परमे 6.1 का उसा में क्या था कि एक पुजाओं के समान तर रेखा की तो दोनों पुजाओं को समान अन्पात में विभाजित करें ये क्या कहता है कि अगर कोī रेखा है उस bran है तो हम लोग को इसका प्रूब देखेंगे कि है तो कि क्लियर कट पता है एक कि देखते हैं कि क्या दिया है और फिर देखते चाहिए आपको क्या पता है या क्या दिया है और आपको यह भी पता हो कि यह हमको दिया है एक ही अन्पात में विभाजित करें यानि एक ही अन्पात में विभाजित कर रही है तो हमको क्या दिया है कि तिर्भुज A B C में A D अपां D B equal to A E अपां C और सिद्ध क्या करना है सिद्ध करना है D समानतर B C अब हम लोग क्या करेंगे प्रूब करेंगे लाजिक से आगे बढ़ेंगे एक ही कि श्टेप ये A D अपां D B equal to A E अपां C दिया है हमको सिद्ध करना है कि D समानतर B C तो अगर थोड़ा सा आपको ध्यान हो तो जो पहला चैप्टर हमने पढ़ा था उसमें एक प्रूब के लिए आया था प्रूब बाई कंट्राडिक्शन उसमें क्या था कि जो सिद्ध करना रहता है हम उसे के विपरीत मानके चलते हैं और स्टेप बाई स्टेप आगे बढ़ते हैं तो हम एक ऐसे निसकर्स पे पहुँच जाते हैं कि जिसका mathematics कि वो निसकर्स क्या करता है mathematics को धोस्थी कर देता है तो उस निसकर्स पे आप पहुँचे इसका मतलब क्या हुआ आप जहां से चले थे वही गलत था आप अगर गलत निसकर्स पे पहुँचे हैं जो लीकेद चले हैं वही गलत था तुम्भा क्या कहते हैं कि अधि अधिक्शत को कंट्राइक्षन विरूधा भास आ जाता है तो हम लोग उसी तरीके से करेंगे कि उनिद्ध का है है माना डी तथा वेसे पार किसा मांतर नहीं है हम लोग क्या माले कि डीए और बी सी समान्तर नहीं है तो अगर डी बी-सी के समान्तर नहीं है तो D से कोई लाइन तो होगी जो BC के समानतर हो अगर ये D जो है समानतर नहीं है तो D से कोई जो रेखाखन तो बनेगा ही न चाहे ये ऐसे बन जाए चाहे ऐसे बन जाए तो हम लोग D से एक रेखाखन बना लेते हैं ऐसे ये E डैस पे तो अगर D समांतर नहीं है तो कोई जो रेखाशन समांतर होगा उसको हम लोगोर ने क्या कह दिया D'dayce होगा कोई तो लाइन होगी न अगर आपने do, triangle में आपने यह से लाइन कोई लाइनों में तो उसके पहल़ बाइन होगी न यहां समझ रहें कि अगर D B C समांतर नहीं है E dash हम लोगों ने क्या क्या इस परकार लिया इस परकार है कि D dash समांतर B C कि हम लोगों ने D से क्या क्या उस A point E dash ऐसा धोड़ा कि वो B C के समांतर है यानि D dash समांतर B C अब हम लोगों ने क्या पढ़ा है अगर D dash समांतर B C है तो हम लोग क्या जानते हैं कि कि किसे तिर्भुज में एक भुजा के समांतर जो रेखा होती है वो दोनों भुजाओं को समांन अनुपात में बिवाजित करती है तो ट्रेंगिल A B C में देखें A D अपान D B A E dash अपान C dash कहां से हमको यह पता चला यह परमे 6.1 से परमे 6.1 क्या कहता है कि अगर ट्रेंगिल A B C आपका यही है ट्रेंगिल A B C और D तो समांतर है नहीं आपने क्या दूढ़ा है D dash समांतर B C है तो अगर D dash और B C समांतर है तो क्या कहेंगे आप D dash समांतर B C यह दिया है तो A D upon D B equal to A E dash upon C dash यही तो परमे 6.1 कहता है कि अगर एक भुजा के समांतर दूसर एक लाइन आपने ड्रा किया तो यह दोनों को क्या करेगा समांतर पात में विभाजित करेगा यहनि A D upon D B equal to A E dash upon C dash हम लोग कहां से पहुँचे यह परमे 6.1 के यूज करके अब एक चीज़े देखिए कि A D upon D B equal to आपको दिया है A E upon C यह आपको दिया है पहले से इसका यूज तो कर सकते हैं ना तो यह हम लोगों ने देखा तो यह दिया है A D upon D B equal to A E upon C यह कहां से है हमको यह दिया है इसका यूज करेंगे इसको समीकराण 1 कहेंगे और इसको समीकराण 2 यह क्वेशन नमबर 1 हो गया यह क्वेशन नमबर 2 आप देखें यह A D upon D B किसके equal है इसके equal है और वही A D upon D B किसके equal है इसके equal है तो आप क्या जानते हैं कि जैसे A बराबर B है और B बराबर C है तो आप यहां से क्या लिख सकते हैं कि A बराबर C क्योंकि यहां पर आप B बराबर C यह पता है तो यहां B की जगां C लिख सकते हैं तो क्या आएगा यानि यह दोनों आपस में equal होंगे तो हम लोग क्या कह लेते हैं समीकरण 1 तथा 2 से क्या होगा A E डैस अपान C डैस इक्वल टो A E अपान C यह हम लोग यहां तक पहुँच गए अब हम लोग क्या करते हैं अगर हमको किसी तरीके से यह पता चल जाए कि जो E डैस वाला पॉइंट है यह क्या है E ही है यानि E डैस और E एक ही पॉइंट है तो हम लोग क्या जानते हैं कि हम लोग यह देखे हैं D dash parallel है तो जब D E dash और E point एक ही हो जाएंगे तो जो D dash होगा वही D होगा तो D dash अगर parallel है तो D भी parallel होगा तो इसके लिए हम लोग एक काम करते हैं इसमें दोनों side में 1 जोड़ देते हैं आप लोग देखें कि ये A dash upon C dash plus 1 A upon C plus 1 ये दोनों बराबर है तो दोनों पच्चों में एक जोड़ने पर तो भी बराबर होगा तो यहाँ पर लिख दीजिए आप दोनों पच्चों में एक जोड़ने पर दोनों पच्चों में एक जोड़ने पर अब लोग यहाँ पर LC हम लेगी तो क्या होगा A dash plus C dash upon c dash equal to a plus c upon c यहां तक पहुँच गया हम लोग अब a dash a dash में c dash a dash यह length है और c dash यह length है आज जब जोड़ोंगे तो ac length मिलेगा तो यह क्या होगा आपका ac upon c dash equal to और a plus c यह भी ac के equal होगा तो यह ac upon c अब हम लोग यह देखिए कि दोनों साइड से ac ac cancel हो गया यहां से क्या आ गया कि c dash वराबर c यानि c dash और c equal है यानि आप यह कह रहो हो कि जो c length है वही c dash है जो c length है वही c dash है तो इसका मतलब क्या है e और e dash क्या है एक ही point होगे तभी ऐसा हो सकता है क्योंकि एक ही line पे आप इसी line पे दो point अलग-अलग एक ही side में नहीं धूर सकते कि equal distance पे हो जो इतना length जो है c यह e dash और e एक ही point होगे तभी हो पाएगा तो c बराबर c dash का क्या मतलब है यह क्या आ गया हम लोग का अब देखे हम लोग क्या लेके चले थे कि c dash बराबर c होना चाहिए और हम लोग यह लेके चले हैं तो यह contradiction मिला आप यह माने हैं कि e dash अलग point है तो यहां से हम लोग क्या कहते हैं कि e dash यहां से एक step और है e dash तथा e संपाती होगे संपाती का मलब दो बिन दो जब एक ही होते हैं तो e dash और e एक ही point होँगे e dash तो था e संपाती होँगे आता d dash समानतर bc है तो यहां से क्या मिल जाएगा कि d dash d समानतर bc क्योंकि जो d dash है उसके जगां आप e लिख सकते हैं तो d dash समानतर bc d समानतर bc तो हम लोग यह किये हैं यहां पर तो हम लोग फिर से देखते हैं क्या करना है वो क्या था कि अगर किसी तिर्बुच की एक भुजा के समानतर रेखा खीचे जाये तो वो दोनों भुजाओं को समान अनपात में विभाजित करती है यह क्या होगा अगर दो भुजाओं को समान अनपात में विभाजित करती है तो वो क्या होगा तीसरी भुजा के समानतर होगी तो दिया है हमको ट्रेंगिल ABC में क्या दे है AD upon DB बराबर AE upon CE AD upon DB बराबर AE upon CE हमको दिया है हमको सिद्ध क्या करना है DE समानतर BC तो DE और BC समानतर सिद्ध करना है तो लोग मान लेते हैं कि DE BC के समानतर नहीं है तो अगर D और BC समानतर नहीं तो D से कोई तो line होगी ना जो समानतर होगी BC के तो हम लोग ले लेते हैं कि यह D dash एक line है जो समानतर है तो D dash समानतर BC अब हम लोग पता है कि D dash और BC अगर समानतर हैं तो पर में 6.1 लगाएंगे तो AD upon DB बराबर AE dash upon C dash C के बराबर है यानि AE upon C बराबर AE dash upon C dash दोनों साइड में एक जोड़ दीजिए फिर एलसियम लेजिए आगया AC upon C dash बराबर AC upon C इसको cross multiply करेंगे तो यह cancel हो कि C dash बराबर C आगया यानि E dash और E एक ही point होने चाहिए यानि E dash और E एक ही point है तो आपका D dash अगर parallel है आप तो लेके चले हो ना कि D dash parallel है तो D भी parallel होगा क्योंकि E dash और E अलग-अलग point नहीं है तो हम लोगों ने इसका proving देख लिया proving में यह देखे कि एक-एक जो step होता है यह बहुत logical होता है तो आप धीरे-धीरे जो है इसमें आगे बढ़ेंगे तो हम लोग यहां तक देख चुके हैं क्या देख चुके हैं कि समरूपता हम लोगोंने सबसे पहले देखा समरूपता में क्या देखा कि दो बहुत समरूप होंगे अगर उनके संगत कोड बराबर हो और संगत भुजाओं का अनुपाद समान हो क्योंकि हम लोग जानते हैं कि किसी figure को जूम करने से या उसको छोटा करने से एंगिल चेंज नहीं होता दो लाइनों के बीच में क्या होता है जो जो dimension होता है यानि जो length वगेरा होता है वो एक fix number से multiply होके बढ़ जाता है जैसे आपने आपकी कोई photo है उसमें आपका हाथ 5 cm है और पैर आपका 10 cm है तो माले उसको जब जूम करके हाथ आपका 10 cm हो गया यानि 2 गुना हो गया तो जो photo रहेगे उसमें पैर भी आपका क्या हो जाएगा दो गुना हो जाएगा 20 cm तभी balance रहेगा तभी समरूप आएगा नहीं तो हाथ छोटा सा पैर बड़ा सा आजाएगा तो एक ही कहां रह जाएगा तो इसलिए क्या होता है सारे जो है एक fix ratio में convert होते हैं तो हम लोग नोंने बहुज के लिए क्या देखा था कि संगत कौन बराबर होने चाहिए और संगत भुजाएं समानपाती होनी चाहिए फिर हम लोग क्या आए तिर्भुज पे देखा समरूपता के लिए तो तिर्भुज भी एक बहुज है तो तिर्भुज की समरूपता के लिए हम लोग ने वही condition लगाया कि क्या होने चाहिए सारे कौन संगत कौन बराबर होने चाहिए और संगत भुजाओं का अनपात समान होना चाहिए लेकिन थेल्स ने बताया एक बहुत बड़िया बाद बताया कि अगर तिर्भुज के तीनो कोर्ण आपके समान हैं यानि दो समान कोर्ण एक तिर्भुज हैं तो फिर आप उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सेम होता ही होता है आप उसको चेक करने के जरूरत नहीं है यानि दोनों कंडिशन जो बहुज के लिए दो कंडिशन थी कि संगत कौन बराबर होने चाहिए और संगत भुजाएं समानपाती होने चाहिए तिरभुज के लिए क्या हो गया एक ही कंडिशन से हो जाएगा कि अगर दो तिर्भुज हैं, तीनों कॉन बराबर हैं, तो संगत भुजाएं समान पाती होती हैं, तो हम लोग इसका यूज कर लेगे, तो हम लोग ये देखे थे कि इस लाजिक पी वो पहुंचे कहां से, थेल्स, कि समान कॉन एक तिर्भुज, कि संगत भुजाएं समान पा करेंगे तो उन भुजाओं का जो अनुपात होगा वो क्या होगा सेम होगा तो अप्धिर उसका विप्रीत हम लोग देखें कि अगर अनुपात में वो डूबुजाओं को कट कर रही है तो वो लाइन जो होगी वो तीसरी भुजा के समानतर होगी और दूनों का proving हम लोगों ने देखा तो इसके बाद क्या करेंगे आधार भूत समानपातिकता पर में पर बेश्ड हम लोग क्या करेंगे question करेंगे दोनों पर में पर फिर उसके बाद तिरबुजियों के समरूपता पर आएंगे ओके थाइंक्स पार वाचिंग